Hello guys, welcome to my channel Divya's cooking kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही tasty और क्रिस्पी से ब्रेड रोल, जो बनाने में बहुत आसान है और खाने में बहुत tasty है। तो चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ली है वाइट ब्रेड और आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन आप जो भी ब्रेड लें यहाँ पर बिल्कुल एकदम ताज़ी ब्रेड लेनी चाहिए, जिससे कि ये जो हम ब्रेड रोल बना रहे हैं ये हमारे बहुत ही tasty बनेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम ब्रेड्स के ये कोने काट लेते हैं। तो देखिए कोने काटने से ये होगा कि जो ब्रेड रोल हम बनाएंगे वो बहुत अच्छे बनेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ पे मैंने सारी ब्रेड्स के कॉर्नर्स काट लिए हैं और जो ये ब्रेड के कोने बचे थे ना, इनको हम हाथों से ऐसे क्रश कर लेंगे और इस तरीके से इनका थोड़ा सा चूरा सा बना के रख लेते हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, बस इस तरीके से यहाँ पे ये चल जाएगा। तो अब हम ले लेंगे एक बाउल में उबले हुए आलू। आलू यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़े से बारीक कटा हुआ प्याज और थोड़ा सा ही डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ धनिया। और अब इसमें डालते हैं मसाले। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच लिया है मैंने लाल मिर्ची का पाउडर। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं। अब डाल देंगे इसमें एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाला और आधा छोटी चम्मच ही डाल देंगे इसमें अमचूर पाउडर, आधा चम्मच के करीब डाल देंगे चाट मसाला और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार डाल देंगे नमक। नमक आप अपने हिसाब से भी इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने आधा छोटी चम्मच ली है अजवाइन और दो पिंच के करीब डाल दी है इसमें हींग। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और आप इन्हें आलूओं को पहले फोड़ लें अच्छे हाथों से। और देखिए इस तरीके से आप इन्हें बारीक भी कर सकते हैं या थोड़ा सा अगर आप इन्हें मोटा सा रखना चाहते हैं, थोड़े छोटे छोटे से पीस रखना चाहते हैं तो वो इस तरीके से भी आप इन्हें मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने सारे आलूओं को मसाले के साथ मिक्स कर लिया है और जो ये ब्रेड के क्रम्स हमने बनाए थे ना, ब्रेड के कोने जो थे वो हमने क्रश करके रखे थे, तो वो भी इसमें हम मिला देंगे। और अब इन सारी ही चीज़ों को आप मिक्स कर लें। तो ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया है। और आप चाहें तो इस समय ना इसमें आप नमक चेक कर सकते हैं थोड़ा सा इस तरीके से लेकर। अगर आपको इसमें नमक कम लगता है या मिर्ची कम लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा डाल सकते हैं।
अब एक प्लेट में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और ये जो ब्रेड के कोने हमने काट के रखे थे ना, इसको हम इसमें डिप करेंगे। एकदम से डिप करिए और बस हाथों पे इस तरीके से हथेलियों से आप इसे प्रेस करेंगे तो इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना, वो इस तरीके से निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे, और ये जो आलू हमने बना, तैयार करे थे, उसकी थोड़ी सी पिट्ठी हम यहाँ पे इस पे सेंटर में रखेंगे और यहाँ पे दूसरे हाथ से आप इसे इस तरीके से फोल्ड कर दें और हथेलियों से आप इसे प्रेस करते हुए इसकी इस तरीके से शेप कर दें इस। तो ये देखिए इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना, वो अगर आप इसे हथेलियों से दबाएँगे तो वो निकल जाएगा। और साइडों से अगर आपको लगता है कि ये खुल रहा है तो यहाँ पे इस तरीके से प्रेस करते हुए इसे बंद कर दें। तो ये देखिए ये हमारे एकदम गोल मोल से यहाँ पे ब्रेड रोल बनके तैयार हो जाएँगे। देखिए कुछ इस तरह से बनेंगे ये। और इनको मैं यहाँ पे एक किचन टॉवल पे रख दूँगी, जिससे इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना, वो इसमें जो ये कॉटन का कपड़ा है इस पर ऑब्ज़र्व हो जाएगा। तो बाकी की जो भी ब्रेड्स हैं हम उनको इसी तरीके से थोड़ा सा पानी डालेंगे प्लेट में और हथेलियों से इस तरीके से ब्रेड को प्रेस करते हुए और पिट्ठी का थोड़ा सा आलू की जो पिट्ठी है उसका थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसको इस तरीके से हथेलियों पे फोल्ड करेंगे और आप प्रेस करते हुए इसको इस तरीके से ये ब्रेड रोल बना लें, क्योंकि ये भीगी हुई ब्रेड है ना तो ये बहुत ही आसानी से इसकी शेप भी आ जाएगी। तो यहाँ पे सारे ब्रेड रोल मैंने बना के तैयार कर लिए हैं और इनको थोड़ी देर के लिए हम रख देंगे या फिर आप इस तरीके से कॉटन के कपड़े में इन्हें ढक के रख दें तो इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो इसमें नहीं रहेगा, क्योंकि ये हमें यहाँ पे एकदम इसी तरीके के चाहिए। और यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था, तो देखिए तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो जो तेल हम लेंगे ना वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और एकदम ठंडा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा गर्म तेल में इन्हें हम फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से तो सिक जाएँगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएँगे। और, और अगर तेल कम गर्म होगा तो ये ना तेल पी जाएँगे। तो इसलिए हमें यहाँ पे तेल को मीडियम गरम करना है और गैस की फ्लेम को भी मीडियम रखना है। इनको हम फ्राई करना शुरू कर देते हैं। जितना आप तेल डाल रहे हैं उसके हिसाब से ही इनको फ्राई करें। तो ये जब एक तरफ से सिक जाएँगे तो इनको हम हल्के हल्के हाथों से दूसरी तरफ से भी पलट देंगे और इनको हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं। और गैस का फ्लेम आप यहाँ पे मीडियम ही रखिएगा और यहाँ पे इन्हें इस तरीके से घुमाते हुए पलटते हुए सेक लीजिए। तो ये देखिए ये देखिए ये अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं और हर तरफ से अच्छे से सिक भी गए हैं। तो इन्हें हम निकाल लेते हैं।
और ये बहुत ही क्रंची से एकदम हमारे ब्रेड रोल बन के तैयार हुए हैं। और यहाँ पे दूसरा बैच भी मैं इसी तरीके से सेक लूँगी यहाँ पर। तो मीडियम गैस पे आप इन्हें सेक लीजिए इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए, ये यहाँ पे ये सारे ब्रेड रोल बन के तैयार हो गए हैं। इसे हम सर्व करेंगे हरे धनिए की चटनी के साथ में या टमाटो केचप के साथ में। गाइस, ये देखिए, इन्हें हमने बिल्कुल मीडियम आंच पे फ्राई किया था तो बिल्कुल भी ना ऑयल नहीं है इनमें। कहीं आपको लगे कि बहुत सारा ऑयल है इसमें तो इसमें ऑयल नहीं है इतना। और गाइस, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।